हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? मैं शुभम पुरोहित, आपका Geography एजुकेटर, स्वागत करता हूं आपके favourite YouTube channel Magnet Brains पर। Magnet Brains जो कि फेमस है पूरे इंडिया में क्वालिटी कंटेंट सिस्टमेटिकली प्रोवाइड करने के लिए, जहां पर आपको किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक की सभी कक्षाएं मिलती हैं इंग्लिश मीडियम में, और छठवीं से लेकर बारहवीं तक हम आपको प्रोवाइड करते हैं हिंदी माध्यम में सभी कक्षाएं। साथ ही साथ अगर आप ई नोट्स और ई बुक्स लेना चाहते हैं तो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। हिंदी माध्यम में हम जिन बोर्ड्स को कवर करते हैं वो बोर्ड्स हैं delhi board, bihar board, UP board, MP board और rajasthan board. इन सभी बोर्ड्स में आप हमारी कक्षाएं अवेल कर सकते हैं। स्टूडेंट्स, हम लोग कक्षा ग्यारहवीं की बुक जिसका नाम है भौतिक भूगोल के मूल सिद्धांत, इस बुक का चैप्टर नंबर 13 पढ़ रहे हैं। चैप्टर का नाम क्या है? चैप्टर का नाम है महासागरीय जल संचलन। इस चैप्टर को हम लोगों ने विभिन्न वीडियोस के माध्यम से कंप्लीट कर लिया है और चैप्टर के कंप्लीट होने के बाद हम लोगों ने एनसीईआरटी सॉल्यूशंस भी देख लिए थे। आज की इस वीडियो में हम लोग इस चैप्टर से संबंधित कुछ बेहद महत्वपूर्ण mcqs प्रश्न हल करने वाले हैं। दरअसल आप लोगों ने नोटिस किया होगा कि आपके एनसीईआरटी की बुक में जो वैकल्पिक प्रश्न होते हैं एक्सरसाइजेज में, वो बड़ी कम संख्या में होते हैं। तीन, चार या पांच ही वैकल्पिक प्रश्न आप लोगों को दिए होते हैं। लेकिन क्या सिर्फ पांच वैकल्पिक प्रश्नों को हल कर लेने से आपकी तैयारी बेहतर हो सकती है क्या? नहीं। इसलिए हम आपके लिए हर चैप्टर से संबंधित कुछ बेहद महत्वपूर्ण प्रश्नों का संग्रह लेकर आते हैं और वीडियो का टाइटल होता है Multiple Choice Questions. ठीक है, उम्मीद करता हूं आप लोगों को वीडियो पसंद आएगी। वीडियो अगर अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करना है, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करना है और कोई डाउट होता है तो बिना हिचके कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना है। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला प्रश्न आप लोगों से पूछा गया है, महासागरीय जल की ऊपर एवं नीचे गति किससे संबंधित है? देखिए, जब भी यहाँ पर प्रश्न होता है आप लोगों को वीडियो पॉज करना है, आंसर गैस करना है, कोशिश करना है, आप लोगों को सोचना है थोड़ी देर कि आंसर क्या होगा। आप चाहें तो कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि सिर्फ आंसर आंसर देख लिया और वीडियो जो है वो आगे बढ़ा दी, नहीं, ऐसे में आपकी तैयारी अच्छी नहीं होगी। अपने आप को भी जांचना है। ठीक है, चलिए पहला प्रश्न पूछा गया है कि महासागरीय जल की ऊपर एवं नीचे गति किससे संबंधित है? जो महासागर का जल है उसका स्तर ऊपर नीचे ऊपर नीचे जो होता है, तो जल की ऊपर नीचे जो गति होती है वो संबंधित किससे है? ज्वार से, तरंग से, धाराओं से या इनमें से कोई नहीं। तो तरंग जो होती है वो जल की ऊपर नीचे गति को बताता है। जल स्तर की जब बात होती है तो जल स्तर जो ऊपर नीचे होता है इसको हम ज्वार बोलते हैं। धाराएं तो जल की क्षैतिज गति को बताते हैं। सही आंसर इसका होगा तरंगें। ठीक है, ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। उम्मीद करता हूं आप लोगों को ये प्रश्न बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा।
चलिए दूसरा प्रश्न देख लेते हैं, ज्वार भाटा के निर्माण के लिए कौन सा बल उत्तरदायी नहीं है? ठीक है, याद रखना है, इस लाइन को, इस शब्द को अंडरलाइन कर लेना है, उत्तरदायी नहीं है पूछा गया। तो पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल, सूर्य का गुरुत्वाकर्षण बल, चंद्रमा का गुरुत्वाकर्षण बल या कोरियोलिस बल। भाई तो सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी का पारस्परिक गुरुत्वाकर्षण बल, कौन सा? पारस्परिक, मतलब एक दूसरे के ऊपर जो गुरुत्वाकर्षण बल लगता है, इसकी वजह से ज्वार भाटे आते हैं। तो सूर्य, पृथ्वी और चंद्रमा के पारस्परिक पारस्परिक गुरुत्वाकर्षण बल की वजह से जल का स्तर उठता है, नीचे आता है, मतलब ज्वार भाटे आते हैं। कोरियोलिस बल की वजह से ज्वार भाटे नहीं आते, हाँ जल धाराएं जरूर चलती हैं। तो सही आंसर इसका होगा ऑप्शन डी, कोरियोलिस बल। तीसरा प्रश्न देख लेते हैं, विश्व के उच्चतम ज्वार आते हैं। अगर हम मैक्सिमम ज्वार देखें कि पानी का जलस्तर जो ऊपर होता है, विश्व के उच्चतम ज्वार कहां पर आते हैं? फंडी की खाड़ी, फ्यूनिया की खाड़ी, मैक्सिको की खाड़ी या कारपेंट्रिया की खाड़ी। तो आपकी एनसीईआरटी की बुक में इस चैप्टर में, महासागरीय जल संचलन वाले चैप्टर में फंडी की खाड़ी के बारे में जिक्र किया गया है और आपको बताया गया है कि जो कनाडा है, उत्तरी कनाडा, वहाँ पर स्थित जो फंडी की खाड़ी है, यहाँ पर विश्व के उच्चतम ज्वार देखने को मिलते हैं। और एडवाइस भी दी गई थी कि यदि आप वहाँ पर जाएं तो आप ज्वार देखना ना भूलें, आप लोगों को याद आ रहा होगा। तो सही आंसर है फंडी की खाड़ी। तुरंत मैप खोलिए, मैप नहीं है तो गूगल करिए फंडी की खाड़ी कहाँ पर है। वैसे मैंने बता दिया है कनाडा के पूर्वी साइड है, आप लोगों को देखना है क्योंकि मैप में ये प्रश्न बहुत बार बार जो है वो पूछा जाता है। तो तीन प्रश्न हम लोगों ने देख लिए हैं। चौथा प्रश्न जो है हम लोग देख लेते हैं, पृथ्वी तथा चंद्रमा की न्यूनतम दूरी होती है। तो पृथ्वी और चंद्रमा की जो न्यूनतम दूरी होती है वो क्या होती है? अपसौर, उपसौर, उपभू और अपभू। तो कुल मिलाकर ये जो चार टर्मिनोलॉजी है ना, ये चारों टर्मिनोलॉजी सुपर आईएमपी हो जाती हैं, इसलिए इस प्रश्न को डबल स्टार आप मार्क कर लीजिए। देखिए पृथ्वी और सूर्य की जो मैक्सिमम दूरी होती है, अगर पृथ्वी और सूर्य की बात आए, पृथ्वी और सूर्य की जो मैक्सिमम दूरी होती है उसको हम लोग अपसौर बोलते हैं। अच्छा, मैक्सिमम और मिनिमम शब्द मैं क्यों प्रयोग करता हूं, क्योंकि आप लोगों को पता है जैसे कि ये सूर्य है, सूर्य की अगर परिक्रमा पृथ्वी लगाती है तो दीर्घ वृत्ताकार पथ में परिक्रमा लगाती है, ठीक है, दीर्घ वृत्ताकार पथ में परिक्रमा लगाती है। तो कभी सन सन के जो है अर्थ जो होती है वो कभी तो बहुत पास होती है, कभी बहुत दूर होती है। अगर पास होती है तो उपसौर होता है, दूर होती है तो अपसौर होता है। इसी तरीके से अगर पृथ्वी की अगर जगह जो है चंद्रमा मून आ जाए और सन की जगह जो है वो अर्थ आ जाए, तो मून जो है अर्थ की परिक्रमा करता है इसी दीर्घवृत्ताकार कक्षा में। कभी मून अर्थ के एकदम पास होता है, कभी दूर होता है।
मून अगर अर्थ के पास होता है तो इसको बोलते हैं उपभू, और यही पूछा गया था पृथ्वी और चंद्रमा की न्यूनतम दूरी, तो इसे हम उपभू बोलते हैं, और पृथ्वी जब चंद्रमा से सबसे दूर होती है तो इसको अपभू बोलते हैं। तो ये चार टर्मिनोलॉजी आप लोगों को बहुत अच्छे से पता होना चाहिए। सही आंसर होगा इसका ऑप्शन सी, उपभू। ठीक है, बहुत अच्छा प्रश्न था, याद रखिएगा। पांचवें नंबर का प्रश्न देख लेते हैं कि वृहद ज्वार आते हैं। अगर हम वृहद ज्वार की बात करें, जब जल स्तर जो हो जो होता है सामान्य से ऊंचा उठता है, ये वृहद ज्वार की स्थिति मैंने बताया था आप लोगों को पूर्णिमा और अमावस्या को देखने को मिलती है। याद आ रहा है, पूर्णिमा और अमावस्या के दिन हमें वृहद ज्वार देखने को मिलते हैं। सही आंसर इसका होगा ऑप्शन ए। ठीक है, उम्मीद करता हूं ये पांच प्रश्न आप लोगों को बहुत अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। मजा आ रहा है ना वीडियो में? अगर वीडियो अच्छी लग रही है, मैं जो समझा रहा हूं आप तक पहुंच रहा है, तो चलिए फटाफट वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करना है, और कोई डाउट होता है तो बिना हिचके कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना है। चलिए छठवां प्रश्न हम लोग देख लेते हैं। निम्नांकित में से कौन सी गर्म जलधारा है? आप लोगों को बताना है कि गर्म जलधारा कौन सी है। लेब्राडोर की धारा, क्यूराइल की धारा, फॉकलैंड की धारा या अगुलहास की धारा। गर्म जलधारा आप लोगों को बतानी है। तो गर्म जलधारा का उदाहरण है अगुलहास की धारा। अगुलहास की जलधारा जो मोजाम्बिक और मेडागास्कर के मिलने से बनती है, ये जलधारा ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी साइड बहती है। ऑस्ट्रेलिया बोल रहा हूं, अफ्रीका, ठीक है, अफ्रीका के पूर्वी साइड। यहां पर आप लोगों को पता है मोजाम्बिक जो देश है, और यहाँ पर दो जलधाराओं के मिलने से अगुलहास की जलधारा जन्म लेती है। इसके अतिरिक्त लेब्राडोर की धारा आप लोगों को पता है ठंडी जलधारा है। हम लोगों ने पढ़ा भी था कि लेब्राडोर और गल्फ स्ट्रीम की धारा मिलने से यहाँ पर कोहरा पैदा होता है, मत्स्य पालन क्षेत्र बनता है। तो उस समय ग्रीनलैंड के जो पूर्व साइड जो जलधारा मैंने बताई थी वो कौन सी थी? आ, कौन सी थी? लेब्राडोर की। क्यूराइल की धारा और फॉकलैंड की धारा, ये दोनों ही जलधाराएं जो हैं ठंडी जलधारा हैं। गर्म जलधारा अगुलहास की है। चारों जलधाराओं को चलिए मैप पर लोकेट करिए, देखिए ऐसे क्वेश्चन बार बार पूछे जाएंगे। बहुत ज्यादा जलधाराएं ठंडी और गर्म हम लोगों ने देखी हुई है मैप पर बहुत अच्छे से। आपकी एनसीईआरटी की बुक में जलधाराओं का एक बहुत अच्छा चित्र दिया गया है, उस चित्र को बार बार देखना है तभी आप लोगों को याद रहेगा। याद रखने की ट्रिक भी मैंने बताई थी कि ध्रुवों से जो जलधारा चलेगी वो ठंडी रहेगी और विषुवतीय क्षेत्रों से जो जलधारा चलेगी वो गर्म रहेगी। ठीक है, उम्मीद करता हूं ये छठवां प्रश्न आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। चलिए सातवां प्रश्न देख लेते हैं कि किस खाड़ी में ज्वारीय ऊर्जा प्राप्त करने की संभावनाएं, पॉसिबिलिटीज ज्यादा होती हैं। सीधे तौर पर ज्वारीय ऊर्जा मतलब पानी का जलस्तर जब बढ़ता है तो टरबाइन घुमाया जाता है, एनर्जी पैदा होती है। सबसे ज्यादा संभावनाएं कहां पर हैं? अरब की खाड़ी, बंगाल की खाड़ी, फंडी की खाड़ी और मैक्सिको की खाड़ी।
बिना सोचे समझे आप इसका उत्तर दे सकते हैं, फंडी की खाड़ी। अभी हम लोगों ने देखा था, क्यों? क्योंकि मैक्सिमम ज्वार, सर्वाधिक ऊंचाई के जो ज्वार आते हैं वो फंडी की खाड़ी में आते हैं। ठीक है, संभावनाएं पूछी थी तो कोई एक आंसर हम लोगों को टिक करना ही पड़ेगा। फंडी की खाड़ी में चूंकि वृहद ज्वार आते हैं, बहुत ज्यादा ऊंचाई का ज्वार आता है, इसलिए ज्वारीय ऊर्जा की संभावनाएं भी सबसे ज्यादा होंगी। चलिए सातवें प्रश्न का उत्तर होगा ऑप्शन सी, फंडी की खाड़ी। आठवां प्रश्न देख लेते हैं, निम्नांकित में से कौन सी धारा अटलांटिक महासागर में नहीं बहती है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न। अब अटलांटिक महासागर की सारी जलधाराओं के बारे में आप लोगों को पता होना चाहिए, याद रखिएगा। तो गल्फ स्ट्रीम की धारा हम लोगों ने देखा था, गर्म जलधारा है। लेब्राडोर की धारा ठंडी जलधारा है, और इन दोनों जलधाराओं के मिलने से, इन दोनों जलधाराओं के मिलने से कोहरा पैदा होता है, प्लैंकटन की पैदावार बढ़ती है, मछलियां ज़्यादा आती हैं, इसलिए मत्स्य पैदा, मत्स्य उत्पादन केंद्र जो है यहाँ पर जो है विकसित हुए हैं। न्यू फाउंडलैंड स्थान है, ठीक है, याद रखिएगा न्यू फाउंडलैंड के पास। तो गल्फ स्ट्रीम और लेब्राडोर की जो धारा है जो गर्म और ठंडी है, ठीक है, हम लोगों को बताना था अटलांटिक महासागर में कौन सी नहीं है, तो ये दोनों तो अटलांटिक महासागर में है। इसके अतिरिक्त दक्षिण अमेरिका के तट पर, दक्षिण अमेरिका के नीचे अगर हम लोग देखें तो फॉकलैंड की धारा भी पैदा होती है और दक्षिण अमेरिका भी अटलांटिक महासागर में आता है, लेकिन हम्बोल्ट जो है वो अटलांटिक महासागर में नहीं पड़ता। हम्बोल्ट अटलांटिक महासागर में हम्बोल्ट की धारा नहीं पड़ती। सही आंसर इसका होगा ऑप्शन बी, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए नवे नंबर का प्रश्न देख लेते हैं। संसार का पहला ज्वारीय विद्युत गृह कहां स्थापित किया गया था? बहुत फैक्चुअल प्रश्न जो है पूछा गया है, बहुत अच्छा प्रश्न है। संसार का पहला ज्वारीय विद्युत गृह मतलब ज्वार ऊर्जा से इलेक्ट्रिसिटी, विद्युत पैदा पहली बार कहां की गई थी? फ्रांस, संयुक्त राज्य अमेरिका, भारत या फिर अर्जेंटीना। सही आंसर इसका होगा ऑप्शन ए, फ्रांस। फ्रांस में पहली बार ज्वारीय विद्युत गृह की स्थापना हुई थी, याद रखिएगा, ठीक है। उम्मीद करता हूं ये नवा प्रश्न आप लोगों को बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। चलिए दसवां प्रश्न देख लेते हैं। पृथ्वी पर उपसौर की स्थिति कब पैदा होती है? उपसौर मतलब जब पृथ्वी जब पृथ्वी सूर्य से नजदीक होती है तो इसे हम उपसौर बोलते हैं। और ये स्थिति कब पैदा होती है? जुलाई, अक्टूबर, सितंबर और जनवरी। तो मैंने बार बार आप लोगों को कहा है उपसौर अपसौर कब आते हैं, डेट साइज पता होना चाहिए। जनवरी में उपसौर की स्थिति पैदा होती है, याद रखिएगा जनवरी में। कितने जनवरी को पैदा होती है कमेंट बॉक्स में बताना है आप लोगों को, कितने जनवरी को उपसौर और कित कब जो है अपसौर की स्थिति बनती है। तुरंत मुझे अपसौर और उपसौर की डेट सहित उत्तर कमेंट बॉक्स में दीजिए। उम्मीद करता हूं ये 10 प्रश्न आप लोगों को बहुत अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। मजा आ रहा है ना वीडियो में? अगर वीडियो अच्छी लग रही है, आप समझ पा रहे हैं जो मैं समझाना चाह रहा हूं, तो चलिए फटाफट वीडियो को लाइक करिए। तुरंत वीडियो को लाइक करना है, आप वीडियो को लाइक नहीं करते। अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करना है और कोई डाउट होता है तो बिना हिचके कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना है। चलिए ग्यारहवें नंबर का प्रश्न हम लोग देख लेते हैं कि महासागर की तरल सतह के विक्षोभ को क्या बोलते हैं। बहुत ही अच्छा प्रश्न। महासागर की जो तरल सतह है, ऊपर की जो सतह है, उसमें विक्षोभ अगर पैदा होता है तो इसको हम क्या बोलते हैं? लहर, धारा, ज्वार या प्रवाह। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए लहर। ठीक है, तरल सतह में विक्षोभ पैदा हो रहा है तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं? लहर बोलते हैं। अगर ऊर्ध्वाधर ऊपर नीचे गति, आगे पीछे गति हो रही है, फिर हम उसे तरंग बोलेंगे। ऊपर नीचे आगे पीछे गति हो रही है तो फिर तरंग बोल रहे हैं। जल स्तर बढ़ रहा है तो ज्वार बोल रहे हैं, और एक दिशा में प्रवाह हो रहा है तो हम लोग इसके प्रवाह बोलते हैं। ठीक है, ड्रिफ्ट इसको बोला जाता है। अगर धारा जो हो उसकी स्पीड कम है तो फिर हम इसे प्रवाह बोलते हैं। ठीक है, ग्यारहवें प्रश्न का उत्तर होगा ऑप्शन ए लहर। चलिए बारहवां प्रश्न देख लेते हैं कि वृहद ज्वार के समय सूर्य, चंद्रमा एवं पृथ्वी की स्थिति क्या होती है। बहुत ही आईएमपी प्रश्न, बहुत अच्छा प्रश्न, इसको डबल स्टार मार्क कर लीजिएगा। मैंने आप लोगों को बताया है कि जैसे ये सूर्य है, ये मान लीजिए चंद्रमा है और ये मान लीजिए पृथ्वी है। ठीक है, सूर्य और चंद्रमा, सूर्य चंद्रमा और पृथ्वी जब एक सीध में होते हैं, ठीक है, काय में होते हैं, एक सीध में होते हैं, तो दोनों का मतलब सूर्य का चंद्रमा का, दोनों का पारस्परिक गुरुत्वाकर्षण बल पृथ्वी के जल को अपनी ओर खींचता है और जल स्तर पृथ्वी का क्या होता है, यहाँ पर बढ़ जाता है। ऐसे ही दूसरी साइड भी बढ़ जाएगा अपकेंद्रीय बल के कारण। लेकिन यहाँ पर सूर्य और चंद्रमा की कैसी स्थिति है, रेखीय स्थिति है। याद रखिएगा, एक सीध में जब होते हैं सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी, तब ही बृहद ज्वार आते हैं, याद रखिएगा। ठीक है, बहुत अच्छा प्रश्न है। समकोण पर स्थिति पर होंगे तो निम्न ज्वार आएंगे। सही आंसर है ऑप्शन ए, एक रेखीय स्थिति। तेरहवें नंबर का प्रश्न चलिए देख लेते हैं कि निम्नांकित में से किसे भविष्य के संसाधनों का भंडार कहा गया है। वैसे आप लोग अगर कॉमन सेंस यूज करेंगे तो इस प्रश्न का उत्तर दे पाएंगे। क्यों मैं कॉमन सेंस बोल रहा हूं कि कई बार ऐसे प्रश्न भी पूछ लिए जाते हैं जिनमें ज्यादा दिमाग नहीं लगाना होता। अब इस प्रश्न में आप लोगों को कोई खास चीजें नहीं जो है पूछी गई हैं, बस आप लोगों को ये देखना है चैप्टर कौन सा पढ़ रहे हैं भाई, महासागरीय जल संचलन। ठीक है, इस हिसाब से भैया आंसर क्या होगा, महासागरीय होगा ना। और अगर हम वैसे भी देखें कि संसाधन क्यों बोल रहे हैं, तो महासागरीय क्षेत्रों में कई बार हम लोगों को क्या मिल रहा है, कोई पेट्रोलियम मिल रहा है, बहुत अच्छे रत्न मिल रहे हैं, और अल्टीमेटली महासागरीय या जल मार्ग से ही तो यातायात भी हो रहा है, और जल अपने आप में एक संसाधन है। तो ओवरऑल अगर हम लोग देखें तो महासागर जो है वो भविष्य के संसाधनों का भंडार कहे जाते हैं। कार्बन सिंक का भी काम करते हैं, हम लोगों ने ये भी पढ़ा है, कार्बन डाइऑक्साइड को एब्जॉर्ब करते हैं, इकट्ठा करते हैं महासागर। तो महासागर जो हैं वो भविष्य के संसाधनों का भंडार कहे जाते हैं, भविष्य में जो संसाधन पैदा होंगे। चलिए चौदहवें नंबर का प्रश्न देख लेते हैं, जिस द्वीप के द्वारा अगुलहास धारा दो भागों में विभक्त होती है।
बहुत ही अच्छा प्रश्न मैंने बताया था कि मेडागास्कर जो द्वीप है, मेडागास्कर, ठीक है, मेडागास्कर जो द्वीप है कहां पर है? अफ्रीका महाद्वीप के पूर्व साइड मेडागास्कर द्वीप है। जैसे कि ये मान लीजिए अफ्रीका महाद्वीप है, इसके पूर्व साइड एक द्वीप है, एक बड़ा सा द्वीप है जिसको बोलते हैं मेडागास्कर, और यहाँ पर दो जलधाराएं मिलती हैं, एक मोजाम्बिक और दूसरी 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 आप लोगों को बताना है, एक मेरे को नाम अभी एग्जैक्टली याद नहीं आ रहा, मोजाम्बिक की धारा और आ, आ, शायद उसका मेडागास्कर ही नाम है। दोनों जलधाराओं के मिलने से अगुलहास की जो जलधारा है वो जन्म लेती है, ठीक है। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी मेडागास्कर। दो जलधाराओं के मिलने से गर्म जलधारा अगुलहास की जलधारा जो है वो जन्म लेती है। आप लोगों को मैप पर जाना है, कौन कौन सी दो जलधाराएं यहां पर पैदा होती हैं। एक मैं बता चुका हूं मोजाम्बिक, दूसरा मेडागास्कर की जो जलधारा है, दोनों के मिलने से अगुलहास की जलधारा जन्म लेती है जो एक गर्म जलधारा है, याद रखिएगा, ठीक है। सही आंसर इसका होगा ऑप्शन डी मेडागास्कर, हिंद महासागर में पड़ता है, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए लास्ट प्रश्न आज की इस वीडियो का कि भारत में तरंग ऊर्जा प्राप्त करने का संयंत्र जो है वो कहां लगाया गया है? तरंग ऊर्जा प्राप्त करने का संयंत्र जो है भारत में कहां लगाया गया है? विझिंगम, चेन्नई, मुंबई और विशाखापट्टनम। ये करंट लेटेस्ट न्यूज है। इसका जो सही आंसर होगा वो होगा विझिंगम, ठीक है। कौन से स्टेट में है कमेंट करके बताइए। बहुत ही आसान प्रश्न है, करंटली न्यूज में था इसलिए मैंने यहां पर ऐड कर दिया है तरंग ऊर्जा प्राप्त करने के लिए। वैसे चैप्टर में आप लोगों को मैं बताऊं, चैप्टर में पश्चिम बंगाल, वेस्ट बंगाल का जिक्र भी किया गया है जहां पर तरंग ऊर्जा का संयंत्र लगाया जा रहा है, लेकिन मैंने यहां पर ऑप्शन वेस्ट बंगाल डाला ही नहीं है क्योंकि करंट अफेयर्स का ये प्रश्न है। सही उत्तर आप लोगों को बताना है क्या होगा। सही उत्तर मैंने बता दिया विजिंगम, स्टेट का नाम गेस करिए। सही आंसर होगा इसका ऑप्शन ए। उम्मीद करता हूं आप लोगों को ये वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। सभी पंद्रह प्रश्नों के मैक्सिमम सही उत्तर आप लोगों ने दिए होंगे, ऐसी मैं आशा करता हूं। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करना है, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करना है और कोई डाउट होता है तो बिना हिचके कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना है। इसी तरीके से सीबीएसई बोर्ड के साथ delhi board, bihar board, UP board, MP board और rajasthan board में मैग्नेट ब्रेन्स आप लोगों को क्लासेस प्रोवाइड करता है। साथ ही साथ वैदिक मैथ्स क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश की क्लासेस भी मैग्नेट ब्रेन्स चैनल द्वारा चलाई जा रही हैं। www.magnetbrains.com ये हमारी ऑफिशियल वेबसाइट है जिसका इंटरफेस आप मेरे पीछे यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर सारे कोर्सेज अपडेटेड फॉर्म में सिंक्रोनाइज वे में आप लोगों को नजर आ जाएंगे। किसी भी तरीके की कोई दिक्कत आप लोगों को महसूस नहीं होगी। डे टू डे अपडेट्स के लिए आप हमारे सोशल मीडिया चैनल्स को भी फॉलो कर सकते हैं। जिन सोशल मीडिया चैनल्स पर हम उपलब्ध हैं वो हैं यूट्यूब, फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर और व्हाट्सएप चैनल। आपको करना क्या है, इन सभी चैनल्स को सब्सक्राइब कर लेना है। आज की इस वीडियो को ढेर सारा प्यार देना है, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है और डाउट की स्थिति में कमेंट बॉक्स में कमेंट करके डाउट पूछ लेना है। ई नोट्स और ई बुक्स के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you so much.